नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। तो अलग-अलग भूगोल के टॉपिक वाइज प्रश्नों की प्रैक्टिस हम आपको करा रहे हैं। तो इससे पहले हमने 35 नंबर का टॉपिक देखा था विश्व के बंदरगाह। साइड में आई बटन में पिछला वाला वीडियो आपको जो है वो मिल जाएगा। आज के इस वीडियो में हम 34 और 36 दो टॉपिक देखेंगे, क्योंकि इसमें प्रश्नों की संख्या काफी कम है। विश्व के स्थलरुद्ध देश जो है सबसे पहले हम देखेंगे, जिसमें प्रश्नों की संख्या कुल जो है वो 11 है। और इसके बाद इस एक और टॉपिक देखेंगे जो कि आपका भौगोलिक ग्रंथ और लेखक से संबंधित है। तो ज्यादा प्रश्न नहीं है, इसलिए हम दोनों को एक साथ देख रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के हमारे प्रश्न। सबसे पहला प्रश्न है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा भू आवेष्टित देश, जिसे हम लैंड लॉक्ड कंट्री कहते हैं, वो कौन सा है? भू आवेष्टित देश क्या होते हैं इस चीज को समझ लीजिए, क्योंकि ऑप्शन तो अलग-अलग हो सकते हैं, पर पॉइंट आपको पता होना चाहिए कि वे देश जिनकी कोई समुद्री तटरेखा नहीं होती है, चारों ओर अन्य देशों की भौगोलिक सीमाओं से घिरे होते हैं, उन्हें हम कहते हैं भू आवेष्टित देश। इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको बताना है कौन सा सही होगा। तो आपका ऑप्शन कजाकिस्तान यहाँ पर सी वाला जो है बिल्कुल सही होगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग, क्योंकि अलग-अलग आपको ऑप्शन बदल दिए जाएंगे। जैसे कि अगला देखिए, यहाँ पर भी भू आवेष्टित देश पूछा है, बस ऑप्शन बदले हैं। तो जैरे, कीनिया, तंजानिया, युगांडा, कौन सा यहाँ पर सही होगा बताइए? इनमें से कौन एक भू आवेष्टित देश है? आंसर की बात करते हैं तो आपका ऑप्शन यहाँ पर डी वाला युगांडा जो है वो सही होगा, जो कि आपका एक भू आवेष्टित देश के अंतर्गत आ जाएगा। तीसरा प्रश्न भी आपका भू आवेष्टित देश से ही संबंधित है, चिली, बोलिविया, ब्राजील और उरुग्वे। आपको इसमें भी भू आवेष्टित देश जो है उसको छांटना है। तो बताइए इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो है वो कौन सा सही होगा। मैप में अगर चीजें आपको क्लियर हैं तो ये इस टाइप के प्रश्न आप आसानी से कर लेंगे। आंसर की बात करते हैं तो बोलिविया आपका यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा। चौथा प्रश्न आपका है, इनमें से कौन सा एक स्थल रुद्ध देश है? कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, इस टाइप से चार ऑप्शन दे रखे हैं। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आपको बताना है स्थल रुद्ध देश इन ऑप्शन में से कौन सा है। आंसर की बात करते हैं तो आपका यहाँ पर तजाकिस्तान जो है ये जो है वो सही हो जाएगा। पांचवा प्रश्न आपका है, दक्षिण पूर्व एशिया का स्थल अवरुद्ध देश। तो पर्टिकुलर महाद्वीप को लेकर जो है वो पूछ लिया गया है। तो बताइए कंबोडिया, मलेशिया, थाईलैंड, लाओस, इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। अधिकतर जो प्रश्न आपको देखने को मिलते हैं वो किसी महाद्वीप का कोई सबसे बड़ा स्थल रुद्ध देश इस टाइप से ज्यादा पूछे जाने के चांसेस जो है वो रहते हैं। आंसर की बात करते हैं तो कंबोडिया, मलेशिया, थाईलैंड और लाओस में से आपका लाओस जो है यहाँ पर सही होगा, जो कि दक्षिण पूर्व एशिया का स्थल अवरुद्ध देश जो है उसके अंतर्गत आता है।
छठा प्रश्न है, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के दो स्थल अवरुद्ध देश जो है वो कौन से हैं? चार ऑप्शन है, बताइए। उरुग्वे और पराग्वे, उरुग्वे व इक्वाडोर, पराग्वे व बोलिविया, उरुग्वे व बोलिविया। इस टाइप से चार ऑप्शन दे रखे हैं। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के दो स्थल अवरुद्ध देश के बारे में आपको बताना है। तो चलिए आंसर की बात करते हैं ऑप्शन चारों में से। तो आपका ऑप्शन यहाँ पर सी वाला सही हो जाएगा, यानी कि पराग्वे और बोलिविया। तो ये दोनों जो है आपके दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के दो स्थल अवरुद्ध देश में आ जाएंगे। सातवां प्रश्न देखते हैं आपका, सर्वाधिक संख्या में स्थलरुद्ध देश किस महाद्वीप में है? मैंने बताया ना कि इस टाइप के प्रश्न आपके पूछे जाने के चांसेस जो है वो ज्यादा रहते हैं। तो सातवां प्रश्न आपका महत्वपूर्ण है, दक्षिण अमेरिका, यूरोप, अफ्रीका या फिर एशिया। बताइए इन चारों ऑप्शन में से सर्वाधिक संख्या में स्थलरुद्ध देश किस महाद्वीप में आपको देखने को मिलते हैं? दक्षिण अमेरिका, यूरोप, अफ्रीका या फिर एशिया। बात करते हैं आंसर की, तो आपका ऑप्शन यहाँ पर अफ्रीका महाद्वीप जो है वो सही हो जाएगा। अफ्रीका महाद्वीप में सबसे ज्यादा जो है आपको स्थलरुद्ध देश जो है वो देखने को मिलते हैं। आठवां प्रश्न है, निम्नलिखित देशों में से कौन सा एक स्थलरुद्ध देश है? अंगोला, गैबोन, तंजानिया, जिम्बाब्वे। बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपका जिम्बाब्वे यहाँ पर जो है वो सही होगा, एक स्थलरुद्ध देश के रूप में। नौवां प्रश्न आपका, निम्नलिखित में से कौन सा देश स्थलरुद्ध जो है वो नहीं है, आपको बताना है। अफगानिस्तान, म्यांमार, नेपाल, स्विट्जरलैंड। कौन सा देश स्थल रुद्ध जो है वो नहीं है? चलिए बात करते हैं आंसर की, तो आपका ऑप्शन म्यांमार यहाँ पर जो है वो सही होगा। म्यांमार जो है स्थलरुद्ध देश नहीं है आपका, इसमें आ जाएगा। दसवां प्रश्न है, निम्न देशों में से कौन सा एक स्थल रुद्ध है, आपको बताना है। Bolivia, Peru, Suriname, Uruguay. इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग बताना है कौन सा जो है वो एक स्थल रुद्ध देश है। आंसर की बात करते हैं तो यहाँ पर आपका बोलिविया जो है वो बिल्कुल सही होगा। देखते हैं हमारा लास्ट प्रश्न इसी का। टोटल ग्यारह प्रश्न मैंने बताया था कि निम्नलिखित देशों में से कौन सा देश स्थल बाधित है? अफगानिस्तान, हंगरी, मलेशिया, स्विट्जरलैंड। चार नाम दे रखे हैं, बताना है आपको सही कौन सा है। पहला दूसरा, पहला दूसरा तीसरा, दूसरा तीसरा चौथा या पहला दूसरा चौथा।
तो ऑप्शन ए बी सी डी में से आंसर की बात करते हैं, आपका डी वाला ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही होगा, यानी कि पहला, दूसरा और चौथा। ये मलेशिया जो है ये आपका यहाँ से कट जाएगा। स्थल बाधित देश जो है आपसे पूछे गए थे। तो इस टॉपिक में इतने ही प्रश्न। अब हम देखते हैं एक और टॉपिक जो कि हमने बताया स्टार्टिंग में कि सैंतीस नंबर का भी हम देखेंगे, जिसमें भौगोलिक ग्रंथ और उनके लेखक, इस पर आधारित प्रश्न देखेंगे। और इस पर आधारित जो टोटल प्रश्न है उनकी संख्या जो है वो नौ है। पहले प्रश्न देखे ग्यारह, ये हो जाएंगे नौ, तो टोटल बीस प्रश्न हो जाएंगे। और लास्ट में एक प्रश्न हम आपसे भी जो है वो पूछेंगे। इसके अलावा वीडियो पसंद आए तो लाइक भी अवश्य करते रहिएगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे प्रश्न हम प्रैक्टिस जो है वो करते रहें। प्रश्न आपका है पहला कि इलियड एवं ओडिसी जो ग्रंथ हैं जिनमें कि प्राचीन भौगोलिक जानकारियों का समावेश है, ये किस विद्वान की रचना है? हिकैटियस, इराटोस्थनीज या फिर एनेक्जीमेंडर या फिर होमर? बताना है आपको इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं ऑप्शन एबीसीडी में से, तो आपका ऑप्शन यहाँ पर होमर जो है ये सही हो जाएगा। होमर जो है ये इलियड और ओडिसी जो ग्रंथ हैं, प्राचीन भौगोलिक जानकारियों का जिनमें समावेश है, इनकी रचनाकार के रूप में ये होमर जो है वो जाने जाते हैं। दूसरा प्रश्न आपका है कि एंथ्रोपोजियोग्राफी अथवा मानव भूगोल के लेखक जो हैं वो कौन है? सैम्पुल, रैटजेल या फिर हंटिंगटन या फिर ब्लॉस। इस टाइप से चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। आंसर की बात कर लेते हैं ऑप्शन ए बी सी डी में से, तो आपका बी वाला ऑप्शन रैटजेल जो है ये सही हो जाएगा दोनों के लेखक। तीसरा प्रश्न देखते हैं, प्रसिद्ध भौगोलिक ग्रंथ कॉस्मोस, इसके लेखक कौन है? ये आपका थर्ड वाला प्रश्न इंपॉर्टेंट है। कांट, रिटर, हम्बोल्ट या फिर वारेनियस, इस टाइप से चार ऑप्शन है। बताना है आपको कि प्रसिद्ध भौगोलिक ग्रंथ कॉस्मोस जो है उसके लेखक जो है वो कौन है। तो आंसर की बात करते हैं कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा सही होगा, तो आपका ऑप्शन यहाँ पर हम्बोल्ट जो है वो सही होगा, कॉस्मोस जो है उसके लेखक। अगला देखते हैं आपका चौथा प्रश्न, सभ्यता एवं जलवायु नामक जो भौगोलिक ग्रंथ है इसके लेखक कौन है? Kumari Ellen Churchill Semple, Ayesha Bowman, Ellsworth Huntington या फिर कॉल रिटर। चार नाम दे रखे हैं, बताना है आपको इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा।
तो ऑप्शन एबीसीडी में से आंसर की बात करते हैं तो सभ्यता एवं जलवायु नामक जो भौगोलिक ग्रंथ है उसके लेखक हैं एल्सवर्थ हंटिंगटन। ये आपका सी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। पांचवा प्रश्न देखते हैं, जीवन एवं मृत्यु का भूगोल, geography of life and death, निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश भूगोलवेत्ता जो है उनकी कृति है? Harrison Church, O H K Spate, sir Dudley Stamp या फिर सी बी फॉसेट। इस टाइप से चार ऑप्शन है, बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। Geography of life and death, इसके लेखक आपको बताना है। आंसर की बात करते हैं इन चार ऑप्शन में से कौन सा सही होगा, तो आपका ऑप्शन यहाँ पर सर डडले स्टाम्प जो है ये जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं आपका छठा नंबर कि perspective on the nature of geography, इसके लेखक जो है आपको बताना है वुलरिज तथा ईस्ट या फिर हॉर्टसोर्न या फिर रोजर मिंसुल या फिर अल्बर्ट डिमांजिया। एक से एक यहाँ पर नाम है, बताइए इनमें से कि इसके लेखक जो है वो कौन है। आंसर की बात करते हैं इन चार ऑप्शन में से, तो आपका ऑप्शन बी वाला यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा, हॉर्टसोर्न जो है ये आपका सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं आपका सातवां। सातवां प्रश्न है, एर्डकुंडे जो है निम्न में से किस विद्वान की जो है वो रचना है? कॉल रिटर की है, ब्लॉस की है, रेडजेल की है या फिर रिच थोपेन जो है इनकी है। आंसर की बात करते हैं इनमें से ऑप्शन में से, तो आपका कॉर्ल रिटर जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, इनकी जो है ये रचना है। आठवां प्रश्न देखते हैं आपका सेकंड लास्ट प्रश्न कि मेट्रोलॉजिया जो है ये जो पुस्तक है आपकी ये किसकी रचना है? अरस्तु की है, प्लेटो की है, इरेटोस्थनीज की है या फिर एनेक्सीमेंडर जो है इनकी है। ये आपकी इंपॉर्टेंट रचना है, बताइए। और सेकंड लास्ट प्रश्न होगा क्योंकि स्टार्टिंग मैंने बताया था नौ प्रश्न हम तक देखेंगे और एक प्रश्न लास्ट में हम आपसे भी पूछेंगे। तो चलिए आंसर की बात करते हैं। तो मेट्रोलॉजी का जो ये पुस्तक है ये आपकी अरस्तु की जो है वो पुस्तक है, इस रचना को याद रखिएगा, ये आपके लिए जो है वो इंपॉर्टेंट है। देखते हैं हमारा अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न। इसके अलावा वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करते रहिएगा। नवा प्रश्न आपका बेहद ही महत्वपूर्ण रचना है और साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल से ना जुड़े, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, Balaji Study Adda सर्च करके भी जुड़ सकते हैं। तो नवा प्रश्न आपका है कि प्रसिद्ध भौगोलिक ग्रंथ किताबुल हिंद के लेखक जो है वो कौन है? अलबरूनी, अल मसूदी, अल इदरसी या फिर अल याकूबी, इस टाइप से चार ऑप्शन है। बताना है आपको इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। प्रसिद्ध भौगोलिक ग्रंथ किताबुल हिंद के लेखक जो है वो कौन है? तो चलिए आंसर की बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में से आपका ऑप्शन यहाँ पर पहला वाला ही अलबरूनी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ये आपकी बेहद ही महत्वपूर्ण रचना है, ये तो आपको एकदम रटी होनी चाहिए। तो सभी प्रश्न हमारे समाप्त हुए। अब वो प्रश्न, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं, तो इस वीडियो का आपके लिए प्रश्न है जिसका आंसर आपको वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके बताना है कि सदाबहार वर्षा वन जो है वो कहाँ पाए जाते हैं। ए ऑप्शन है आपका ऑस्ट्रेलिया, बी ऑप्शन है आपका ब्राजील, सी ऑप्शन है आपका कनाडा और डी ऑप्शन है आपका फ्रांस। तो अपना आंसर एबीसीडी में से कौन सा सही होगा वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके बताइएगा। लाइव टाइमिंग दो है दोपहर के तीन बजे शाम के आठ बजे, तो लाइव आकर भी वीडियो आप जो है वो देख सकते हैं। तो आज में इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।